Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए एक और Innerwear Guide का वीडियो। एक और बोलना इसलिए भी ज़रूरी हो गया है क्योंकि आ, कुछ लोगों को लगता है कि मैंने इनरवियर पे बस एक या दो वीडियो ही बनाए हैं। एक मेरे सब्सक्राइबर मुझे recently back to back comment करके बोल रहे हैं कि मैम और वीडियोस बनाइए, आपने सिर्फ एक ही वीडियो बनाया है पैंटी को लेके। तो ऐसा नहीं है और प्लीज़ आप वो मेरी पूरी प्लेलिस्ट चेक करो। इस वीडियो के एंड में भी मैं उसका लिंक दे दूंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो प्लेलिस्ट के लिंक रहते ही हैं, बाकी आप चैनल पे भी जाके चेक कर सकते हो। तो पूरी प्लेलिस्ट है जिसमें मल्टीपल वीडियोस हैं इनरवियर से रिगार्डिंग। आते हैं अब आज के टॉपिक पे। तो एक और मेरे पास कमेंट आ रहा है रिसेंटली मेरे एक सब्सक्राइबर का, और वो पूछ रहे हैं मुझसे कि ऐसा क्यों होता है कि जो लड़कियां हैं वो अपने अंडरगारमेंट्स या अपनी जो ब्रा होती है वो इसे छुपा के सुखाते हैं, क्यों ओपनली नहीं सुखाते हैं और या तो किसी कपड़े से ढक देते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो चलिए इसी के बारे में थोड़े बात करते हैं। कुछ फैक्ट्स मैं आपको बताती हूँ, क्या ऐसी थिंकिंग होती है लड़कियों की ऐसा करने की और क्या उन्हें ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। Everything I am going to tell you. तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो लाइक करना तो बनता है, प्लीज़ लाइक कीजिएगा और कमेंट भी कर सकते हैं आप मुझे। और मेरे चैनल पे बने रहने के लिए, रेगुलर वीडियोस देखते रहने के लिए सब्सक्राइब करना है बहुत ही ज़रूरी। सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा नोटिफिकेशन के लिए। आइए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये क्या थिंकिंग चली आ रही है कि इनरवियर्स को ओपनली नहीं सुखाना है, छुपा के रखना है। पहला रीज़न तो है इसका शर्म। और विमेन जो है वो चाहे ब्रा हो या पैंटी हो, उन्हें ख़रीदना हो या सुखाना हो या धोना हो या ओपनली इसके बारे में बात करना हो, इवन सैनिटरी पैड्स को लेके भी शर्माते थे, जैसे कि कोई क्राइम कर रहे हैं या बहुत ही कुछ ऐसा काम कर रहे हैं जिससे उन्हें एम्बेरस होने की ज़रूरत है, ऐसा सोचती थी और ओपननेस नहीं थी और शर्माते हुए इन चीज़ों को ख़रीदना और इवन ब्रा पैंटी को सुखाना, उसमें शर्म महसूस करती थी। इसलिए एक ये रीज़न होता था कि प्राइवेटली उन्हें सुखा रहे हैं, घर के अंदर बाथरूम के अंदर सुखा रहे हैं, बाथरूम के अंदर भी नहीं क्योंकि बाथरूम सारे लोग यूज़ करते हैं, अक्सर स्टोर रूम वगैरह में सुखाया जाता है या फिर जो बाहर भी सुखाए जा रहे हैं कपड़े उनसे ढक दिया जाता है, जैसे टॉवल से ढक दिया, साड़ी से, दुपट्टे से ढक दिया कि किसी को दिखे ना, तो ऐसा करते थे। पहला तो जैसे मैंने रीज़न बताया शर्म, और दूसरा ये कि इसमें थोड़ा सा कुछ लोगों का सुपरस्टिशन भी होता है, जैसे कि उन्हें लगता है कि जो अंडरगारमेंट्स होते हैं ना उनसे टोना टोटका किया जा सकता है, तो इसलिए भी अंडरगारमेंट्स को अंदर छुपा के रखते थे कि उड़ के भी किसी के हाथ ना लग जाए। अंडरगारमेंट्स को इवन फेंका भी नहीं जाता था इसी रीज़न से कि किसी के हाथ लग जाए तो वो उस पर टोना टोटका ना कर दे। तो एक ये सुपरस्टिशन वाला रीज़न भी होता है। और नेक्स्ट है पर्सनल रीज़न, मतलब कि जो अंडरगारमेंट्स हैं वो बहुत ही पर्सनल चीज़ वैसे भी होती ही है और आप क्या अंडरगारमेंट पहन रहे हैं वो जनरली लोगों को पता नहीं चलता एक्सेप्ट योर पार्टनर। और कितनी बार ऐसा होता है कि अपने पार्टनर के लिए स्पेशल वाली शॉपिंग करते हो उनको खुश करने के लिए, अच्छा दिखने के लिए, जैसे कि स्पेशली जो ब्राइड होती हैं नई, वो कुछ ऐसी शॉपिंग करती हैं वाइब्रेंट कलर्स लेने, या फिर कभी कुछ स्पेशल अपने हस्बैंड के लिए कभी भी वीमेन जब ख़रीदती हैं, या नॉर्मल अपनी खुशी के लिए ही कुछ ऐसा ख़रीदना कि कुछ अलग अलग प्रिंट्स ख़रीद रही हैं, आजकल जैसे पैडेड ब्रा चल रही हैं वो है, या लेसेस में कुछ ख़रीदना है, कभी कुछ सेंशुअल सा सेक्सी दिखने के लिए कुछ ऐसा लेना है, तो वो पर्सनल चीज़ है, एक हस्बैंड वाइफ के बीच की चीज़ है, तो उसे वो पब्लिकली नहीं दिखाना चाहते हैं, इसीलिए वो उसे प्राइवेट रखते हैं। क्यों बाहर किसी को दिखा के शोकेस करना है कि हम क्या पहन रहे हैं, कैसा पहन रहे हैं, आ, क्या ब्रांड पहन रहे हैं, वो दूसरों को क्यों दिखाना। क्योंकि कितने लोग ऐसे होते हैं स्पेशली स्मॉल टाउन्स में कि उनकी तो नज़रें रहती हैं ऐसी चीज़ों पे और आपस में इन चीज़ों पे गॉसिप्स भी होती हैं, खिल्ली उड़ाई जाती है आपकी। तो कितनी बार ऐसा होता है कि ये पर्सनल चीज़ें इन्हें पर्सनली रखा जाए, जो कि आई थिंक फ़ाइन भी है। जैसे कि मैं अगर अपना ही एग्जाम्पल लूँ तो पिछले कुछ दिनों पहले जो लास्ट वीकेंड गया है अभी, उसमें मैंने क्लोविया का स्टोर विज़िट किया और काफ़ी चीज़ें अपने लिए ख़रीदी। वैसे तो मैं अपने Vlog Channel पे जो कि है PositiveReality व्लॉग्स जब डालती हूँ तो अपनी शॉपिंग्स दिखाती हूँ, लेकिन इस बार जो भी मैंने क्लोविया से स्टोर से ख़रीदा है, काफ़ी कुछ ख़रीदा है, ऑफकोर्स ब्रा पैंटी वगैरह, नाइट सूट्स, एंड वो मैंने नहीं दिखाया क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि Uh, हर चीज़ दिखाना ज़रूरी नहीं होता। हालांकि मैंने पहले कुछ वीडियोस में दिखाई हैं, जैसे Innerwear Guide आप प्लेलिस्ट चेक करोगे तो उसमें मैंने uh, कितनी बार जैसे क्लोविया की वेबसाइट है, जिवामे है या शाय अवे जैसी वेबसाइट्स का रिव्यू करते वक्त uh, अपने अंडरगारमेंट शो किए हैं, ये दिखाने के लिए कि मैंने इस तरीके का लिया, मुझे क्या क्वालिटी मिली, क्या चीज़ वहाँ पे अवेलेबल है, वो उस पर्सपेक्टिव से, एजुकेशन पर्सपेक्टिव से मैंने आपको दिखाई है। Just because to show you कि मैंने शॉपिंग में क्या लिया, अपने अंडरगारमेंट्स को मैं फ्लैश नहीं करना चाहूँगी और इसीलिए मैंने वो शॉपिंग हॉल नहीं दिखाया है और ना ही मैं दिखाऊंगी, क्योंकि of course it's very personal चीज़ और ये कम्प्लीटली आपकी चॉइस है कि अगर आप अपने पर्सनल मैटर को पर्सनल रखना चाहते हो। अब बात आती है कि क्या ऐसा करना सही है, गलत है। जैसा मैंने कहा पर्सनल जहाँ पे बात है तो वो तो हर किसी का इंडिविजुअली अपनी सोच है। अब बात आती है अगर कि आप उसे छुपा के अगर सुखा रहे हो या शर्म करके छुपा रहे हो, तो आई थिंक हर किसी को, आजकल की विमेंस को स्पेशली जो पढ़ी लिखी हैं उनको इतना पता होना चाहिए कि कपड़ों में धूप लगना और उन्हें प्रॉपर सूखना ज़रूरी है। धूप लगना नहीं भी, अगर आप धूप के बिना भी सुखा रहे हो, जैसे कि इतने इलाके ऐसे होते हैं कि जहाँ धूप पड़ती ही नहीं है, सर्दियों के दिन है, तो अगर आप जब कपड़े सुखाते हो आपको ये मेक श्योर करना चाहिए कि आपके कपड़े पूरी तरीके से ड्राई हों, स्पेशली आपके अंडरगारमेंट्स, क्योंकि अगर वहाँ पे मॉइस्चर रह गया, गीलापन वहाँ पे रह गया, तो कितनी बार आपने नोटिस किया ना, गीले कपड़े जो ठीक से सूखे नहीं उनमें से अजीब सी एक स्मेल सी आती है। वो स्मेल होती है बैक्टीरिया की, कि गीलेपन से वहाँ पे बैक्टीरिया बिल्डअप हो जाता है। ये अगर आपने कपड़े यूज़ कर लिए तो वो बैक्टीरिया आपको भी पहुंच सकता है, स्पेशली अंडरगारमेंट्स आपने यूज़ करे तो आपको इन्फेक्शन हो सकता है, जैसे कि बहुत कॉमन है यूटीआई इन्फेक्शन या एस टी I जो होते हैं बिल्डअप होते हैं, ये अनहाइजीनिक रहने की वजह से ही होते हैं। तो ये ना लगे, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने अंडरगारमेंट्स को प्रॉपरली सुखा के ही यूज़ कर रहे हो। अगर आप सन में नहीं सुखाना चाह रहे हो किसी भी रीज़न से, चाहे आपका पर्सनल रीज़न हो या आप शर्मा रहे हो या सुपरस्टिशियस हो, तो आप मेक श्योर करें कि जैसे मशीन में भी जो ड्रायर होता है उसमें कम्प्लीटली ड्राई कर लें अपने कपड़ों को, या फिर अंदर भी सुखा रहे हैं तो वो कम्प्लीटली ड्राई होने चाहिए। किसी पंखे के नीचे आप सुखा रहे हो या कैसे भी सुखा रहे हो कि थोड़ी हवा भी लगे कपड़ों पे, उनमें वो बैक्टीरिया या स्मेल जैसी डेवलप ना हो और कम्प्लीटली वो सूख जाएँ, ताकि आपको उससे प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो यही था आज की वीडियो में, और ज़्यादा कुछ डिस्कस करने को है नहीं। बाकी और कुछ क्यूरियोसिटी हो तो ज़रूर पूछेगा कमेंट सेक्शन में, उस पर भी हम बात करेंगे। तो इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। I hope आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो क्या करना है, एक लाइक ज़रूर करना है और ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अभी मैं चलती हूँ, मिलूंगी अगले वीडियो में। Bye bye, take care.